लोग बोलते हैं कि मैं लोगों के लिए सब कुछ करता हूं या करती हूं मगर मेरे खुद के लिए मेरे को टाहिम ही नहीं मिलता हूं लोग इतर लोगों के लिए बाकी लोगों के लिए समय देते हैं मगर खुद के लिए समय देते नहीं है खुद की बैटरी चार्ज करो सुबह उटने से हिपनो थेरिपी करो मेडिडेशन करो रिलाक्सेशन करो और अपनी बैटरी चार्ज करो और इज़े अपनी बैटरी चार्ज हो गई तो अपने पास में बहुत टाइम रहेगा और चार्च करना मतलब क्या करना चार्च करना मतलब पीछे का जो भी कुछ है पास का जो भी कुछ है जो भी पास का कलर कर रहा है अपने प्रेजेंट को उसको निकाल देना क्या होता है कि हम घर से ऑफिस में जाते हैं ऑफिस में जाने के बाद में वहां काम करते हैं काम करते करते गलतियां होती है बहुत कुछ कुछ सुनाता है अपना कलीग अपने कुछ सुनाता है कि आपका ख्याल नहीं है अब काम बहुत स्लो स्लो कर रहे है क्या होगे आपको क् भी घर की बात हुई थी घर में जो भी तकलिवे थी घर में जो भी टेंशन था वह हमने आफिस में लेका है दिमाघ में बैंगरांड में वही चल मैं स्पीड से काम नहीं कर रहा हूं यदि मेरा बैग्राउंड में जो चल रहा है वो मुरा अभी प्रेजेंट कलर कर रहा है तो मेरा स्पीड कम हो रहा है और पिर एक ही काम करने के लिए मुझे ज्यादा समय लग रहा है मतलब क्या है कि सीचेशन में जो भी कुछ हुआ घर में जो भी कुछ हुआ वातावन में जो भी कुछ हुआ वो मुझे इंफ्लूएंस कर रहा है उसका coloring हुआ है वो आवाज मेरी background में चल रही है और वो आवाज मुझे सताती है पीछे से मेरा time लेती है मेरी energy लेती है actually मेरा time मुझे कम है ऐसा बोलने के वज़े आप बोल सकते कि मुझे energy नहीं है मेरे पांस में उतनी energy नहीं है क्योंकि energy सक्किया हुआ है past में हम present to the present नहीं है हम तो बोलते कि मेरा बच्चा फिल हो गया तो मुझे दुख तो होना ही था मेरे बॉस ने मेरे ओपर घुसा किया तो मुझे अच्छा लगता नहीं है मुझे तो बुरा लगना ही था उसने ऐसा किया मुझे तो गुस्ता आ नहीं था मतलब क्या है कि जो भी कुछ वातावरण में हुआ है उसका असर मेरे उपर हो रहा है मेरे मनस्थिती के ऊपर हो रहा है और जैसी परिस्थिती है वैसी मेरी मनस्थिती होते जाती है हाला कि परिस्थिती के ऊपर इसी मनस्थिती बनते जाएंगी तो फिर तो मैं कहा हूं मैं तो हैं नहीं मैं तो फिर परिसिती का situation का एक गुलाम हूँ परिसिती मुसे control कर रही है परिसिती बता रही है कि मैंने कैसा रहना चाहिए कैसा feel करना चाहिए वह तो हो रहा है मेरे पूरे दिन में scene after scene after scene होते जा रहे situation बदलते जा रही है लोग बदलते जा रही है वह वह मेरा life कर रहा है मेरे निए परी सिह उपर dependent फिर या हो 가져 का मतलब यह कि मेरा खुश होना नहीं होना परिषिती के उपर depend है यह परिशिती अच्छी है परिशिती में सब कुछ मेरा मिंज्रिश चलता रहा हो तो मैं खुश हो जाऊंगा परिसीटी ठीक नहीं तो मैं दुख नुखी होगा ऐसुह का मतलब हो आना है और फरिसीदी कभी भी मैं जैसा बोस्तों वैसे होने वाली है हम बोलते है लाइफ हमें कैसी आकर होती है लाइफ क्वरोकर होती है भैalt extrêmement लाइफ कुछ वहोगा है हमको डर लगता है कुछ तो भी मेरे खिलाफ हो जाए गा कुछ तो है और हमारा डर पूरा परिसिति के ऊपर डिपेंड है तो अभी आसे हमने यह करना है कि परिसिति मुसे कंट्रोल नहीं करेंगी मनस्तिती जो मेरी है वो परिसिति कैसी भी हो मेरी मनस्तिति मैं में कंट्रोल करूंगा देखिया नस बहुत सारे लोगों के जीवन में बहुत सारी सिजुएशन सेम आती है मगर लोगों ने उसको अलगलग तरह से रियक्ट किया हुआ है करोना सब के जीवन में एक जैसा आ गया सबको करोना की परिसिते का सामना करना पड़ा तो कुछ तो प्रेसेंट रहना है और हमेशा खुश पीसफुल शान्त रहना है थैंक यू बेरी मच हमारा एप है मेरा डॉक्टर केड़कर नाम का आप प्लेस्टों से आप डाउनलोड कर सकते हैं जिसमें आप चैटिंग कर सकते हैं अपॉइंट में ले सकते हैं वीडियो देख सकत कर दो